आपको बहुत स्वागत है मेरा नाम दर्म और आप देखरों मेरा चैनल करियर्टा जो दोफ वास्टाम चैनल को देख रहे हैं सब्सक्काइब कर लें और बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे हैं आज की वीडियो में हम एक बहुत की अमाल के टॉपिक में बात करेंगे कि अगर गाओं से लड़केंगर एइंजिनिंग करने जा रहे हैं तो किन बातों का ध्यान रखना सबसे ज़ादे ज़रूरी है तभी आप एक सफल इनजेनियर बन पाओगे तभी आप एक सफलतम करियर अपने आपको दे पाओगे और तभी आप अपनी लाइफ में कुछ बड़ा गर पाओगे मैं भी एक गाउं से याता हूँ और बहुत सारी बरिसारियां से लिए हैं और मैं वीडियों बता भी चुका हूँ अपने बारे में तो वो चीज़े जो मैंने फेस किये न वो आप लोग के सामने मैं रखना चाहता था कि जब एक लड़का गाउं से इंजिनिंग करने आता है तो किन-किन चीज़ों में वो बहर जाता है मैंने अपनी आखों के सामने देखा है जड़कों को बरबाद होते हुए इंजिनिंग करने आए दो साल तीन साल पढ़के चले गए कुछ नहीं हुआ पैरेंट्स का पैसा बरबाद कर लिए घर वाले मैं एक आख दो लोगों ने आत्मात्या कर लिया टेंसन में आ करके तो प्लीज अगर गाउं से इंजिनिंग करने आ रहे है फैमिली बैक्राउंड सही नहीं है तो इन चीजों को कभी मत करना सबसे पहले आप जिस गाउं से आ रहे हैं लोगों की बहुत साथ उमीदे होती आप के उपर कि नहीं आरी लड़का गया है अगर आप उस गाउं में कुछ बन के नहीं जाओगे न तो लोगों की जो उमीदे हो फिर जाएंगे क्योंकि society में बहुत जब इंपैक्ट पड़ता है आप की सफल असफल न होने पर तो एक चैज मैं बता तूँकि जैसे गाउं से इंजिनिंग करने जा रहे हैं उसरaway लड़का गाउं से इंजिनिंग करने जाता है नकिषब जाता तो वहां की चका चौथ देख करके वो डर जाता है चका चौथ देख के में वहां के बड़ी बड़ी विल्डिंगे सहर से लड़के लड़के आते हैं वहां के high class, life styles ये सारे चीज़े देख करके वो डर जाते हैं और वहां पर एक दो चार महीने रहते हैं तो उन high life और dude type में जो voice नहीं होते हैं dude type में की come on voice ये वो ऐसे type पे जो लड़के होते हैं वो उन गाओं के लड़कों का misuse करते हैं, उनके parents जो पैसा देते हैं, मिल बाट के खा जाते हैं, पता तक नहीं चलता है कि कब semester exam आया और कब आप और कब आपका career खतब होगे, आपको खुद नहीं पता चलता है और जब year back लग जाती है तो वही जो दोस्त आपके साथ dude type में आयश्वाराम से बात कर रहाता है, वही आपका साथ चोड़ करके आगे बढ़ जाता है लेकिन वही काँ के लड़के होते है जो हाँ पर मेहनत करते हैं सफल होते हैं और कुछ करके दिखाते हैं तो आप लोग को ज़रूरत है कि उस चकाचाओ उससे डरिये मत आप एक normal इंसान हो, normal ही रहो उनकी चीज़ों को अनलाइज करो तो अबने पैसे से एश करोगे उनके पास उतना पैसा नहीं को जितना आपके पास होगा हाँ हो सकता है रेर केस में कोई किसी का फादर बहुत बड़ा बिजनसमें हो तो बिजनस इंडस्ट्री में जा सकता लेकिन अगर आपके अंदर capability है तो उस बिजनसमें को भी आपके इच्छे कर सकते हो बस वक्त का फेर होता है दोस्तों लाइब में तो वो चीजे मैंने बताई ना कि आप उस चका चौश से डरो मत दूसरी वहाँ की लाइब स्ट्राइल को कभी accept मत करो तीसरे जो वहाँ का manner और culture होता है etiquettes होता ना उनलों का कभी सीखो मत क्योंकि जो हमारे parents सिखाते है ideal बना life के लिए वो जिन्दी का real सत्य है उसके लाव में सब दिखावा होता है और एक चीज और अगर आप जा रहे हो तो सबसे पढ़ाई में मन लगाओ तरीके से पढ़ाई करना सीखो जो आपके गुरु जी ने, टीचर ने, मास्टर जी ने जो आपको आपके गाओं में पढ़ाया था कुछ उन तरीकों को यूज करो और जो वहाँ के टीचर से उनसे familiar बनो मतलब उनसे पढ़ते रहो सीखते रहो कि क्या चीज़े हो रही है इधर उधर गुमना बंद कर दो कि इधर गुम रहे हो, उधर गुम रहे हो करियर पर नहीं ध्यान दे रहे हो पता है, अगर आप गाओं से इंजिनिंग करने जाते हो और एक साल आपकी एर बैक लग जाती है मानलोग दो-धाई लाट रुपए आप फूंकते हो एक साल में इंजिनिंग करने में एक नॉर्मल बंदे के लिए जिसकी इंकम दस जार, पंद्रे जार रुपए महीना है धाई लाट रुपए एक साल में देना बहुत टफ होता दोस्तों तो वहाँ पे हमें ज़रूरत है अपने आपको mentally strong करने के अगर हम mentally strong नहीं हुए न तो कहीं न कहीं हम अपनी family को धोखा दे रहे हैं और उस family को धोखा देने से बड़ा हम अपने आपको धोखा दे रहे हैं family तो हमारे चलो कैसे भी कट मर्ग के हमारे लिए कर रहे है लेकिन हमारी भी तो responsibility बनती है को उनको support करे है तो please जो लोग गाउंस engineering करने जा रहे हैं चाहे हो लड़किया हो चाहे हो लड़के हो ऐसा कदम मत उठाओ कि आपके family वाले आपके भगल वाले आपके रिस्तदार या कोई भी हो बहुत परिसाल हो जाए और आपके एक एक एकजामपल ऐसा बन जाओ जो लोगों देख करके कहें कि देखो ये बहुत गंदा इंतान है इसकी तरह नहीं बनना इसलिए तुम engineering करने मत चाहो तुम्हीं के दोस्तों ये वीडियो आपके लिए मैसेज है और पसंद भी आई होगी लोगों सा शेयर भी करो तभी मुझे लगे जा कि नहीं आप लोग कुछ कर रहे हो करियर अड़ा के साथ या सोसाइटी में या आपने आपके लिए कुछ कर रहे हो थैंक यू जैन नमस्कार दोस्तों